तो hey everyone and welcome to PhysichemAcademy. तो आज हम बात करने वाले हैं M.Sc. physics अगर कोई बच्चा करता है तो क्या करियर ऑप्शंस उसके पास अवेलेबल होते हैं आज की डेट में, ठीक है। तो देखो, M.Sc. अगर physics कर रहे हो तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं। पहली बात, उससे पहले मैं कुछ बता दूं कि अगर आप M.Sc. एंट्रेंस की किसी भी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो या IITJAM की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको IITJAM का पूरा डिटेल मिल जाएगा, CUET PG की पूरी डिटेल मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा लिंक है, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करो, अपडेट्स आपको रेगुलर बेसिस पे मिलती रहेंगी, कुछ भी चाहिए। देख भाई, अगर मैं बात करूं <clears throat> सबसे पहले, अगर आप M.Sc. जो है मास्टर ऑफ साइंस physics के अंदर करते हैं, ठीक है, यानी कि मास्टर्स कर रहे हैं किसके अंदर, physics के अंदर, तो दो तरीके की जॉब आपके पास है। एकेडमिक्स वाली, यानी कि जहाँ पे आपको पढ़ना है, पढ़ाना है या रिसर्च करनी है, जिसको हम एकेडमिक जॉब कहते हैं, ठीक है भाई। दूसरी जो जॉब है आपके पास वो है नॉन एकेडमिक। नॉन एकेडमिक में हम वो जॉब ले लेते हैं जो कंपनीज वगैरह में होती है, उनको हम नॉन एकेडमिक के अंदर ले लेते हैं। देखो बात समझ में आ गई। तो हम बात करने वाले हैं दोनों एस्पेक्ट की कि कौन सी एकेडमिक है, कौन सी नॉन एकेडमिक। एकेडमिक में सबसे बढ़िया ऑप्शन रहता है बच्चों के पास, अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन थोड़ा बहुत भी ठीक ठाक है, है ना, मतलब फैमिली आपको बहुत ज़्यादा संभालनी नहीं है या तुम ही नहीं हो फैमिली में, और लोग भी है, आपके पेरेंट्स ठीक ठाक जॉब में है, तो यदि ये फाइनेंशियल कंडीशन तुम्हारी ठीक है, ठीक है, अगर तुम्हारी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है तो सबसे अच्छा ऑप्शन रहता है रिसर्च का। आप करो पीएचडी और एक अच्छी जगह से पीएचडी करो, गंदी जगह से नहीं, बहुत अच्छी पीएचडी, मतलब पीएचडी पूरे सम्मान के साथ करो, अच्छी जगह से जहाँ पे आपको अच्छी स्कॉलरशिप मिले, ठीक है, स्कॉलरशिप मिले, तीस पैंतीस हज़ार रुपये स्कॉलरशिप मिलेगी, अच्छी रिसर्च होगी तुम्हारी, जेआरएफ के थ्रू करो, आईआईटी से करो, रिसर्च इंस्टीट्यूट से करो, ऐसी जगहों से पीएचडी करो जहाँ मतलब वेल रिनाउंड इंस्टीट्यूट्स या ऐसे लोग, ऐसे गाइड चूज करो जिन रिसर्च के अंदर जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है, पहली पॉइंट, ठीक है। सबसे अच्छा फील्ड तो यही रहेगा मेरा मानना है। <clears throat> दूसरा एकेडमिक में आता है कि भाई M.Sc. की, M.Sc. के बाद कर लो बीएड, और बीएड करने के बाद एमएड कर लो चाहो तो, नहीं चाहो तो कोई दिक्कत नहीं। और जो केवी होती है या स्टेट की जो जॉब्स होती है उनकी तैयारी करो आराम से, वहाँ पे टीचर्स बन जाओगे, पीजीटी, आराम से आपको सत्तर अस्सी हज़ार रुपये सैलरी मिल जाएगी। तीसरा ऑप्शन है कि नेट निकालो, ठीक है, नेट निकालने के बाद किसी भी जगह असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति होगी, प्राइवेट कॉलेज में या गवर्नमेंट कॉलेज में। प्राइवेट में प्रेफर नहीं करूँगा, सैलरी बहुत कम होती है, गवर्नमेंट प्रेफर कर, करूँगा आपको। तो असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करो और यहाँ बन जाओ असिस्टेंट प्रोफेसर, ठीक है। प्योर एकेडमिक में बात कर रहा हूँ मैं।
नहीं तो अच्छी कमांड बनाओ physics के अंदर, जो कोचिंग्स होती है, चाहे वो नेट गेट की कोचिंग हो, आईआईटी जेई की कोचिंग हो, जैम की कोचिंग हो, गेट की कोचिंग हो, इन कोचिंग्स में पढ़ाना स्टार्ट कर दो। यहाँ पे भी आपको आराम से सत्तर अस्सी हज़ार रुपये सैलरी मिल जाएगी। जैसे आप किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में डिजिटल कर सकते हो या नॉन डिजिटल जो होते हैं, यानी कि ऑफलाइन होते हैं, ऑनलाइन होते हैं, दोनों चॉइसेस है हमारे पास। तो अगली जो कंडीशन है वो ये है, कोचिंग्स में जाओ, वहाँ पे पढ़ाना स्टार्ट करो। ठीक है सर, देखो अगर तुम्हारी यहाँ पे केवी के अंदर या स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जॉब लग जाती है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आप किसी भी स्कूल में एज ए पीजीटी ज्वाइन कर सकते हो, है ना। उसके साथ अपनी कोचिंग वगैरह स्टेब्लिश करके अच्छा अमाउंट यहाँ पे आराम से सत्तर अस्सी हज़ार रुपये अर्न कर सकते हो। ये अकेडमिक के अंदर की बात बता रहा हूँ मैं, ये सारी बातें कहाँ की है सर, हमारे अकेडमिक के बारे में बात है। रिसर्च कर लो, पीएचडी करो, है ना, या बीएड कर लो, या नेट क्वालिफाई कर लो, है ना, या कोचिंग्स में चले जाओ, या पीजीटी चले जाओ, जैसे तुम्हारी इच्छा है वैसा कर लो, है ना, सुटेबल है सबके लिए। ये प्योर अकेडमिक है, मैक्सिमम स्टूडेंट यही करते हैं। M.Sc physics के बाद मैक्सिमम तो टीचर बन जाते हैं, ठीक है, मतलब एट्टी परसेंट तो टीचर ही बनते हैं M.Sc physics के बाद। दूसरा कैटेगरी आती है कि भैया आप M.Sc कर रहे हो, M.Sc के साथ कुछ आज के ज़माने में के बारे में बात कर रहा हूँ, रिसेंट टाइम के बारे में बात कर रहा हूँ, कुछ स्किल्स डेवलप कर लो, जैसे कोडिंग सीख लो, डाटा एनालिसिस सीख लो, डाटा हैंडलिंग सीख लो, ठीक है, या वेब डेवलपमेंट सीख लो, ठीक है, एंड्रॉयड डेवलपमेंट सीख लो, स्किल सीख लो M.Sc के साथ साथ। आपने M.Sc फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया, उसके साथ मैंने इस एक छः महीने का, एक साल का, दो साल का कोई स्किल कोर्स कर लिया, ठीक है, तो उस पर भी आपको एम एन सीज में, है ना, या अच्छी जो इंडस्ट्रीज होती है जैसे इन्फोटेक है ना, या माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है, यहाँ पे आपको बढ़िया जॉब मिल जाती है मज़े से M.Sc के बाद, ठीक है। स्किल सीखना पड़ेगा इसमें, मतलब ऐसा नहीं कि तुमने M.Sc की और जॉब ढूँढने चले गए। अगर M.Sc करके सीधे physics से और कुछ नहीं आता स्किल, जॉब ढूँढने जाओगे तो आपको पंद्रह से बीस हज़ार से ऊपर कोई जॉब नहीं मिलेगी, मैं पक्का बता देता हूँ। अगर आपको प्राइवेट जॉब करनी है तो स्किल सीख लो, है ना, तब जाओ। अच्छा, अदरवाइज तुम्हें पता है कि भैया गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करो M.Sc physics के बाद बहुत सारी गवर्नमेंट जॉब है जहाँ पे M.Sc physics वालों की डिमांड होती है, जैसे डीआरडीओ है, लैब टेक्नीशियन है, ठीक है, लैब टेक्नीशियन है कहीं भी, डीआरडीओ हो गया, ये वो जगहें हैं जहाँ पे आपको, है ना, M.Sc physics के बाद डायरेक्ट लिया जाता है। अगर आपने M.Sc किया हुआ है, पेपर दो इनका, क्वालिफाई करो और ज्वाइन कर लो, है ना। तो ये ऑप्शंस है किसी M.Sc physics स्टूडेंट के पास। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं पक्का तुम्हारे डाउट का आंसर करूंगा और तुम्हें सजेस्ट करूंगा कि ऐसा ऐसा करो, ये ये करो, ठीक है। Thank you and have a good day. Channel को सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई भी अपडेट जो है वो आप मिस ना करो।